Hello everyone, welcome back to Campus Wala. मैं हूं आपकी एंकर मेनका जाट। सो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे russia की एक और top ranked university Orel State Medical University के बारे में। सो, आज के इस वीडियो में हम Orel State Medical University का इंटैक, कौन से इंटैक में ऑप्शंस अवेलेबल हैं, benefit of study Orel State Medical University, language, duration, tuition fees, hostel food, total overall हम डिस्कस करेंगे। बट उससे पहले अगर मैं आपको बताऊं तो जो हमारा इससे पिछला वीडियो था उस वीडियो में मैंने आपको russia की कज़ान फेडरल यूनिवर्सिटी के बारे में ओवरऑल एक्सप्लेन किया था। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Orel State Medical University के बारे में। सो चलिए डिस्कस करते हैं। बेसिकली अगर मैं बात करूं तो Orel State Medical University को ओरियोल स्टेट Medical University भी कहते हैं, बट ये एक ही यूनिवर्सिटी है, बट इसका नेम अलग अलग प्रोनाउंसिएशंस है। जैसे Orel State Medical University को ही ओरियोल स्टेट Medical University कहते हैं। अगर मैं बात करती हूँ Orel State Medical University की, तो ये russia की one of the good and top ranked university है। इस यूनिवर्सिटीज़ में MBBS का study करने का आपको एक ये भी बेनिफिट रहेगा कि ये कैपिटल मॉस्को के नियर बाय यूनिवर्सिटी है। आपको क्लिनिकल रोटेशंस में तो बेनिफिट्स मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही साथ में आपका ट्रैवलिंग पार्ट का भी कोई इशू नहीं होगा। अगर मैं बात करती हूँ तो जो Orel State Medical University है बेसिकली वो ओरल city ही है, russia कैपिटल के नियर बाय, मॉस्को के नियर बाय, सो उसमें ही लोकेटेड है। और ये जो यूनिवर्सिटी है ये ए प्लस ग्रेड की यूनिवर्सिटी है। अगर मैं टाइप की बात करती हूँ तो ये गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है। इसका जो इस्टेब्लिशमेंट ईयर है वो 1931 है। मीडियम ऑफ study की मैं बात करती हूँ तो medium of study full in English है। कोर्स ऑफ जो ड्यूरेशन है वो फाइव प्लस वन का, यानी कि टोटल सिक्स इयर्स का है, जिसमें आपका इंटर्नशिप इंक्लूड है। Orel State Medical Universities में MBBS एडमिशन के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अगर देखें तो, तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपका twelfth PCB fifty percent above होना चाहिए एंड neet क्वालिफाइड होना चाहिए। एंड आइल्स एंड टॉफिल का कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। आप डायरेक्टली जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मांगा उसके बेस पे अगर आप फुलफिल हो रहे हो आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, तो आप इस यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन ले सकते हो। आपको कोई भी आइल्स एंड टॉफिल्स देने का रिक्वायरमेंट नहीं है। रिकॉग्निशंस की अगर मैं बात करती हूँ तो ये university N M C, W H O, E C F M G certified है। ऑलरेडी अगर इंडियन स्टूडेंट्स की बात करती हूँ मैं तो 500 plus, five to six hundred plus already Indian students वहाँ पे MBBS का study कर रहे हैं। सेशन अगर मैं स्टार्ट की बात करती हूँ कि कौन से इंटैक में आपके पास MBBS एडमिशन्स अवेलेबल है, तो ओनली सितंबर इंटैक है जिसमें आपके पास MBBS का एडमिशन्स अवेलेबल है। ट्यूशन फीस की अगर हम बात करते हैं तो three lakh sixteen thousand three hundred twenty two rouble per year इसका अप्रॉक्स ट्यूशन फीस है। हॉस्टल्स का जो जाता है वो सिक्सटी थाउजेंड रूबल पर ईयर का जाता है हॉस्टल्स का।
एंड फूड का अप्रोक्स आपका one thousand to twelve hundred U S D per year का फूड का जाता है। बेसिकली इंडियन मैस अवेलेबल है तो स्टूडेंट्स इंडियन मैस भी प्रेफर करते हैं, या स्टूडेंट्स किसी स्टूडेंट्स का अगर है कि उनको सेल्फ कुकिंग का भी ऑप्शन चूज़ करना है तो वो सेल्फ कुकिंग का भी ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि benefit of study MBBS Orel State Medical University, यानी कि Orel State Medical Universities में MBBS का study करने के क्या बेनिफिट हैं। First thing, Orel State Medical University काफ़ी ओल्डेस्ट university है, कैपिटल मॉस्को के नियर बाय है ये university. अगर मैं बात करती हूँ Orel State Medical University का, तो ये स्टार्टिंग से ही इंग्लिश में प्रोग्राम प्रोवाइड करवा रहे हैं। एनएमसी के रूल्स रेगुलेशन को फुलफिल करती है ये university और इसका डिग्री भी एक्सेप्टेड है इंडिया में। स्टूडेंट्स यहाँ पर आके लाइसेंसिंग एग्जाम के लिए भी अपेयर कर सकते हैं। Orel State Medical University का 90 इयर्स study एक्सपीरियंस है, काफ़ी ओल्डेस्ट university है, तो काफ़ी सारे इंडियन बैच पास आउट हो चुके हैं। एंड अगर मैं बात करती हूँ तो ये university का क्लिनिकल एक्सपोजर भी वन ऑफ द गुड है। इस university से टेन प्लस हॉस्पिटल्स यानी कि ट्वेल्व अप्रॉक्स ट्वेल्व हॉस्पिटल्स अफिलेटेड है, तो आपको क्लिनिकल रोटेशंस में भी बेनिफिट मिलते हैं। कैपिटल मॉस्को के नियर बाय है ये university और काफ़ी अफोर्डेबल बजट में भी आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं, तो ये आपके लिए वन ऑफ द गुड है। अब हम बात करते हैं admission deadline, admission deadline for Orel State Medical University. इसके जो एडमिशन डेडलाइन होता है स्टार्ट, वो आपका एप्लीकेशन जो इस university का स्टार्ट होता है वो मार्च टू जुलाई होता है आपका। आफ्टर एप्लीकेशन, आफ्टर एप्लीकेशन आपका जो जुलाई के बाद आता है वो एडमिशन लेटर आता है। उसके बाद आफ्टर एडमिशन लेटर आपका इनविटेशन लेटर आता है मिनिस्ट्री ऑफ education से, तो उसमें आपको थ्री टू फोर वीक्स का टाइम लगता है। जब आपका एप्लीकेशन, एडमिशन, इनविटेशन लेटर, ये तीनों चीज़ आपको रिसीव हो जाती हैं, फिर फाइनल जो आपका रहता है वो वीज़ा स्टैम्पिंग का, जिसमें आपका फोर वीक्स का टाइम लगता है। उसके बाद आपका फाइनल होता है ट्रैवल टू द university, यानी कि जिस यूनिवर्सिटीज़ में आपने MBBS study के लिए एडमिशन लिया है उस यूनिवर्सिटीज़ में डिपार्चर्स का टाइम। तो डिपार्चर आपका मिड ऑफ सितंबर आपका डिपार्चर्स होता है। एंड जो आपके सेशंस स्टार्ट होते हैं, यानी कि जो आपकी क्लासेस होती हैं वो फर्स्ट ऑफ अक्टूबर तक आपकी क्लासेस स्टार्ट होती हैं। अब हम बात करते हैं PG options after MBBS for Orel State Medical University, यानी कि Orel State Medical University से MBBS का study करने के बाद आपके पास पीजी के क्या-क्या ऑप्शंस हैं। फर्स्ट थिंग, आप इंडिया में आके आप next एग्जाम के लिए भी प्रिपरेशन कर सकते हो या और आप neetpg के लिए भी अपेयर हो सकते हो। अदर देन अगर आपको इंडिया से पीजी प्रेफर नहीं करना है तो आप यूएस से पीजी यानी कि यूएसएमएलई के लिए भी एलिजिबल हो, आप यूएसएमएलई की भी प्रिपरेशन कर सकते हो। प्लैब, यूके से PLAB and MRCP and other country से भी आप पीजी के लिए प्रेफर कर सकते हो।
सो स्टूडेंट्स, अगर आपको इस यूनिवर्सिटी से रिलेटेड और भी इन्फॉर्मेशन चाहिए या आपको कोई डाउट्स वगैरह हैं, आप जानना चाहते हो कि Orel State Medical Universities में एडमिशन प्रोसेस कब से स्टार्ट होता है, एडमिशन लेने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं, तो आप हमारे दिए गए हेल्पलाइन नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और हमारे काउंसलर से डिस्कस कर सकते हैं। जब तक आप बने रहिए इस हमारे वीडियो पे। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं, आपके फ्रेंड्स को शेयर भी कर सकते हैं। ऐसे ही अपकमिंग वीडियो में मैं आपके लिए और इंटरेस्टिंग russia से रिलेटेड वीडियो या russia की टॉप रैंकेड यूनिवर्सिटी से रिलेटेड वीडियो लेके आऊँ। So thank you so much, have a good day.